Welcome friends, आज हम फिर से उसी के आगे नेक्स्ट कवर करते हैं पॉलिटिकल जीके। राष्ट्रपति देश में आपात स्थिति की घोषणा निम्नलिखित में से में से किससे लिखित परामर्श प्राप्त करने के बाद ही कर सकता है? तो देखें, चार ऑप्शन दे रखा है और दो सेकंड का समय भी मिलेगा, उसमें कमेंट करें कौन सा सही होगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा संघीय मंत्रिमंडल। तो अगला देखेंगे, संविधान सभा के सम्मुख किसने संविधान की प्रस्तावना प्रस्तावित की थी? तो करेक्ट आंसर इसका बी पंडित जवाहरलाल नेहरू हो जाएगा। अगला देखेंगे, स्थानीय एमपीएस एमएलए गण निम्नलिखित में किसके पदेन अध्यक्ष होते हैं, सदस्य होते हैं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका पंचायत समिति के। चलो देखते हैं, अगला देखेंगे, मौलिक अधिकारों पर निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं? तो 64 करेक्ट आंसर हो जाएगा उच्चतम न्यायालय द्वारा, उच्चतम न्यायालय द्वारा ही होगा प्रतिबंध। अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में स्थानीय निकायों पर राज्य सरकार का कोई नियंत्रण नहीं है? कोई नियंत्रण नहीं है। तो देखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नियम निर्धारण। और जो बेसिक से बनने वाले प्रश्न होंगे उसको हम बेसिक्स में डिस्कस करेंगे, जैसे पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था। और देखेंगे, चलो देखते हैं नेक्स्ट देखेंगे, लोकप्रिय प्रभुसत्ता का समर्थन किया था, तो correct answer T H Green ने हो जाएगा। अगला देखते हैं, किसी अधिनियमित संविधान का सबसे पहले उदाहरण, सबसे पहले की बात कही गई है तो चीनी क्या हो जाएगा, इसकी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अमेरिकी संविधान। चलते हैं अगला देखेंगे, विदेशों को भेजे जाने वाले विभिन्न संसदीय प्रतिनिधि मंडलों के लिए व्यक्तियों का नामांकन निम्नलिखित में से कौन में से कौन करता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा लोकसभा अध्यक्ष। अगला देखेंगे, किसी राज्य के राज्यपाल को निम्नलिखित में से किसकी शक्ति नहीं है? तो किसकी शक्ति नहीं, तो इसका करेक्ट आंसर की बात करेंगे अगर हम तो विधानसभा स्थगित करने की। चलते हैं, उच्चतम न्यायालय के सबसे पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? देखिए उच्चतम न्यायालय के सबसे पहली महिला न्यायाधीश के पूछा गया है तो सुनंदा भंडारी, ठीक है ना। अगला चलेंगे तो अगला हम देखें, पंद्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? तो मीरा कुमार है। अगला चलेंगे, भारत में वित्त आयोग के सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो नियुक्ति की बात पूछा गया है तो राष्ट्रपति, और नियुक्त सबसे ज्यादा राष्ट्रपति ही करते हैं। अगर ऑप्शन दे रखा है राष्ट्रपति और क्वेश्चन नहीं आ रहा है कि इसमें डाउट है क्या करें, तो राष्ट्रपति ही, अगर नियुक्त की बात कही जा रही है तो राष्ट्रपति पर ही ऑप्शन क्लिक करें, क्योंकि एग्जाम में समय बहुत कम मिलता है। चलते हैं अगला देखेंगे, पुदुचेरी को भारतीय संघ में कब सम्मिलित किया गया? तो कब सम्मिलित किया गया था? इसका 1956 हो जाएगा। किस समिति के पदेन अध्यक्ष लोकसभा का अध्यक्ष होता है निम्नलिखित में से? तो देखेंगे, करेक्ट आंसर की बात करेंगे तो नियम समिति हो जाएगा। चलो अगला देखते हैं, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका राज्यपाल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो चलेंगे और अगला फिर से देखेंगे, राज्यसभा कब भंग होती है? तो क्यों राज्यसभा की बात कही गई है तो राज्यसभा पहली बात तो कभी भंग होती ही नहीं है, तो राइट आंसर डी जरूर करेंगे। बहुत लोग क्या कर सकते हैं, क्या कर देते हैं छह साल बाद, ठीक है ना, तो गलत है क्योंकि चलेंगे अगला, भारत में मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी है? प्रति उत्तरदायी पूछा गया है तो लोकसभा हम लोग क्या करेंगे, आंसर क्लिक कर देंगे। चलो चलते हैं अगला देखेंगे, भारतीय संविधान द्वारा मौलिक अधिकार दिए गए हैं, तो मौलिक अधिकार दिए गए हैं ना, तो मौलिक अधिकार समस्त देशवासियों को। राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो देखेंगे 69 करेक्ट आंसर हो जाएगा फजल अली। तो जूम कम करते हैं, फजल अली हो जाएगा इसका। पंद्रहवीं लोकसभा में अनुसूचित जाति कितने स्थान आरक्षित हैं? तो कितने स्थान, तो डी देखेंगे 84 राइट आंसर। अगला चलेंगे, संसद की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो अध्यक्षता की बात करेंगे लोकसभा अध्यक्ष। भारत गणतंत्र कब बना? तो देखेंगे राइट आंसर 26 जनवरी 1950 करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला बात करेंगे, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य सम्मिलित किए गए, तो कब की बात कही गई है 1976 ईस्वी में। चलो देखते हैं कौन सी धारा संसद तथा राज्य विधानमंडलों में अनुसूचित जातियों के लिए सीटों का आरक्षण बताती है। तो सीटों की बात कही गई है ना, तो 84 करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, धारा 330 व 332। और बता देते हैं, और यूपीएसआई और पुलिस अधिकांश पॉलिटिक्स बहुत आती है, ठीक है, और जरूर देखें। और धारा, धारा जिसे ये क्वेश्चन अभी देखा है अनुसूचित आर्टिकल वगैरह, इससे क्वेश्चन बहुत आते हैं। और पॉलिटिक्स अक्सर एग्जाम में जरूर पूछी जाती है, चाहे किसी भी एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो, Airforce में भी आती है और एसएससी रेलवे, तो जरूर देखना ना भूलें। पंचायती राज प्रणाली में महिलाओं के लिए कितनी प्रतिशत सीटें आरक्षित हैं, तो देखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा 33%। और बता देते हैं, कल आप लोगों को वीडियो मैथ का वीडियो मिलेगा। कुछ लोगों ने कमेंट किया था कि मैथ का वीडियो बनाएं और व्हाट्सएप में भी कुछ लोग मैसेज किए, तो ठीक है फ्रेंड्स, कल से वीडियो मैथ का ही मिलेगा। और हाँ, अगर पिछले वीडियो अगर नहीं देखा है तो जा कर के चैनल में जाएं और प्लेलिस्ट में वीडियो कई मैथ के पड़े हुए हैं तो जाकर देख सकते हैं, और टेलीग्राम में भी देख सकते हैं, कई वीडियो हमने अपलोड डाले थे और उसके माध्यम से भी देख सकते हैं। तो चलेंगे अगला देखेंगे, भारत में मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से जवाबदेह होता है तो लोकसभा को हो जाएगा। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्त करते हैं तो 87 करेक्ट आंसर की अगर हम बात करेंगे तो सी हो जाएगा राष्ट्रपति। चलो अगला चलेंगे हम, भारतीय गणतंत्र में किस राज्य की सदस्यता, किस राज्य की सदस्यता तो अनिवार्य होता है। तो अगला चलेंगे, निम्नलिखित कौन सा राज्य का घटक नहीं है तो 89 करेक्ट आंसर सत्ता हो जाएगा। अगला चलेंगे, धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र का अर्थ होता है क्या होता है, देखिए इसका बी विरहित क्या हो जाएगा, धर्म विरहित राष्ट्र हो जाएगा, बी ऑप्शन, ठीक है। और अगला देखेंगे, आधुनिक समय में विधि का एकमात्र साधन है तो विधि का एकमात्र साधन क्या हो जाएगा, शासन हो जाएगा। सामाजिक समता से क्या अभिप्राय है तो बात करेंगे डी, समाज में भेदभाव न हो। किन दो प्रकार से नागरिकता प्राप्त होती है तो डी क्या हो जाएगा इसका 93 ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, नैसर्गिक एवं अंगीकृत हो जाएगा। कौन सा राजनीतिक अधिकार नहीं है तो सी, शिक्षा का अधिकार नहीं है। अगला, भारत में राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसके समक्ष पेश करेंगे तो समक्ष पेश करेंगे ए ऑप्शन उपराष्ट्रपति हो जाएगा। अगला चलेंगे, संविधान की किस अनुसूची में क्षेत्रीय 22 भाषाएं सम्मिलित की गई हैं तो 22 भाषाएं सम्मिलित की गई हैं तो राइट आंसर की बात करेंगे 8वीं अनुसूची में। अगला चलेंगे, योजना आयोग का अध्यक्ष होता है, देखिए योजना आयोग तो क्या प्रधानमंत्री होते हैं, ठीक है। अब क्या नीति आयोग चेंज कर दिया गया है, कब, 2015, 1 जनवरी 2015। तो राइट आंसर प्रधानमंत्री नीति आयोग याद रखेंगे। गरीबी हटाओ नारे के एक साथ नारे के साथ किसका नाम जुड़ा है तो बात करेंगे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इंदिरा गांधी। चलेंगे अगला, और भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा पक्ष यूएसए के संविधान के समान है तो संविधान के समान है तो क्या बात करेंगे, मौलिक अधिकार। अगला चलेंगे, अच्छा संयुक्त राष्ट्र दिवस तिथि को मनाया जाता है, देखिए संयुक्त राष्ट्र दिवस बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये वाला, अक्सर एग्जाम में जरूर पूछा जाता है। तो बात करेंगे संयुक्त क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर बताएं, 24 अक्टूबर हो जाएगा। और बता दें, और जैसे संयुक्त राष्ट्र और सन की बात करेंगे तो कितना है 1945, ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। और बता देते हैं जैसे कि सिक्सटी क्वेश्चन थे और दो सेकंड का समय मिलता ही है, उसमें कमेंट करें कितने हमारे क्वेश्चन सही हैं। ये एक मान के चलिए क्विज टेस्ट के माध्यम से हम लोग करवा रहे हैं, ठीक है ना। संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी में भाषण देने के वाले प्रथम व्यक्ति बताएं, तो व्यक्ति बताएंगे तो ए अटल बिहारी वाजपेयी, जो कि हिंदी में भाषण देने वाले एक ऐसे ही व्यक्ति थे। संयुक्त राष्ट्र संघ ने निम्नलिखित में से कौन से दिन मानव अधिकारों की घोषणा पत्र स्वीकृत किया था? तो बात करेंगे राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में। अगला चलेंगे, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में कितने जज होते हैं? तो जज की बात कही गई है पंद्रह जज होते हैं। चलो चलते हैं, संयुक्त राष्ट्र से जुड़ा पहला विशिष्ट संगठन, संगठन की बात करेंगे अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ पर है? तो मुद्रा कोष कहाँ पर है? तो इसका अगर हम बताएंगे आंसर हो जाएगा वांशिक गठन डीसी, ठीक है, वांशिक गठन हो जाएगा। और देखेंगे निम्नलिखित में से कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य नहीं है? तो स्थायी सदस्य के पूछा गया है ना, ठीक है, स्थायी सदस्य कौन सा नहीं है? तो बी ऑप्शन जर्मनी हो जाएगा। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अंतर्गत कुल कितने राष्ट्र हैं? देखिए कुल कितने राष्ट्र हैं तो हम बात करेंगे 193, ठीक है ना, 193। और चलेंगे अगला देखेंगे, संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद की सदस्य संख्या है तो क्या हो जाएगा, जो कि 15 हो जाएगा। चलेंगे अगला नेक्स्ट देखेंगे, इंटरनेशनल कम्युनिकेशन यूनियन का मुख्यालय स्थित है, तो स्थित की बात करेंगे क्या हो जाएगा, जिनेवा, ठीक है ना, जिनेवा करेक्ट आंसर हो जाएगा। और चलेंगे, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो पर्यावरण की अगर हम बात करेंगे तो लोग जानते ही हैं, इसका आंसर सभी को पता होगा और पता नहीं है तो जान लेते हैं, पाँच जून को मनाया जाता है। चलेंगे अगला अगला देखेंगे, रेड क्रॉस का संस्थापक कौन है? तो बात करेंगे जे एच ड्यूनांट। अगला देखेंगे, संयुक्त राष्ट्र संघ का अस्तित्व में आया, देखिए हमने पहले ही बताया था वही क्वेश्चन 1945 रिपीटेड, जो कि हमने सन बताया था अलग से। और देखेंगे अगला देखेंगे, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ है? तो क्या बोलते हैं, हेग में। अगला चलेंगे, संयुक्त राष्ट्र संघ का आम सभा के अध्यक्ष एकमात्र कौन भारतीय महिला बनी थी? तो एकमात्र कौन भारतीय महिला बनी थी? तो देखेंगे राइट आंसर की बात करेंगे तो विजय लक्ष्मी पंडित इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं है तो कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि समय से नोटिफिकेशन मिलता रहे। और पिछले वीडियो अगर नहीं देखा है, कई वीडियो है मैथ, इंग्लिश, रीजनिंग और जीके में काफ़ी हमने बताया है, करंट अफेयर्स भी पढ़ाया हुआ है, तो बीच बीच में करंट अफेयर्स के वीडियो मिलते रहेंगे, तो ज़रूर देखें। अगर नहीं देखा है तो जा कर के देख सकते हैं और उसी से एग्ज़ाम में किसी भी तैयारी, गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, सभी में वही आएंगे, ठीक है ना। तो देखेंगे वर्ण भेद के विरुद्ध संयुक्त राज्य सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है, बात करेंगे इसका बी ऑप्शन डरबन में हो जाएगा। चलेंगे अगला देखेंगे, संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य का कार्यकाल कितना की बात कही गई है, तो मात्र दो वर्ष, दो वर्ष के लिए अस्थायी हो जाएगा। अगला चलेंगे, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में सर्वाधिक बार निषेध, निषेधाधिकार, निषेधाधिकार का प्रयोग किस देश ने किया? देखो किस देश ने किया है ना, तो पूछा गया है, तो क्या हो जाएगा? रूस। रूस चलेंगे। अगला चलेंगे, यूएनडीपी का पूरा नाम, और हाँ फुल फॉर्म जरूर याद रखें क्योंकि अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो यूएनडीपी का फुल फॉर्म हम लोग डिस्कस करेंगे तो हो जाएगा यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम। चलो अगला चलेंगे, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? तो यूनेस्को की बात करेंगे तो कहाँ पर हो जाएगा बताएं? जिनेवा। जिनेवा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलो अगला देखेंगे, भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा प्रस्तावना में दो समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष जोड़े गए थे? तो बताएं, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बयालीसवें, ठीक है ना, बयालीसवें हो जाएगा। अब आप बात करेंगे आज के इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं और सिक्सटी क्वेश्चन कंप्लीट हुए और जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में एसआई पुलिस जरूर आता है। तो ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।